Hello friends, Radhe Radhe, welcome back to Hemlatas decor ideas. आज मैं ये अपने दो लस्सी के पुराने गिलास पड़े थे, इनका यूज़ कर रही हूँ और ये मेरे पास एमसील है, इसके बॉन्ड से मैं चिपकाऊंगी और इनको इस तरह से डेकोरेट करने का मेरा इरादा है। इससे फ्लावर पॉट बनते हैं इस तरह से, और एक को मैं ऐसे चिपकाऊंगी, एक को मैं इस तरह से रखूँगी। उसके बाद इनको तैयार करके देखिए आगे आगे चलते हैं नेक्स्ट।
फ्रेंड्स, मैंने एमसील के दोनों पीसेस को मिलाकर एक कर लिया है और इससे मैं गिलास को दीपक पर चिपकाऊंगी।
ये मैंने एमसील तैयार कर लिया, दोनों को मिलाकर, और मैं इस गिलास को इस दीपक पर इस तरह से चिपकाऊंगी और इसको हम अब सूखने के लिए रख देंगे।
अच्छे से चिपकाकर मैं इसे सूखने के लिए कुछ घंटों के लिए रख दूंगी। इसके बाद मैं दूसरे वाले गिलास को matki पर फिक्स करूंगी। इस तरह से matki और गिलास भी रख दूंगी सूखने के लिए और matki को दीपक पर चिपकाऊंगी। तो मेरे ये तीन DIYs तैयार हो जाएंगे। अब मुझे इन्हें पेंट करना है। फ्रेंड्स, अपने अंदर कला हो तो हमें उसको यूज़ ही करना चाहिए। इस तरह से मैं अपने तीनों DIYs पे वाइट कलर पेंट कर लूँगी। पेंट करते समय बड़ी सावधानी से हमें पेंट करना है, जिससे कि एक सा पेंट फैले। अगर आप चाहें तो इनको हल्का सा पानी में भी डिप कर सकते हैं। गिलासों पर डिज़ाइन तो अपने आप ही बनी हुई है, उभरी हुई। उसी उभरे हुए डिज़ाइन पर हमें थोड़ा पतले ब्रश से रेड कलर को पेंट करना है। वाइट पर रेड कलर खूब अच्छे से निखर कर आया है फ्रेंड। इस तरह मैं पूरे गिलास के सारी तरफ रेड कलर पेंट कर लूँगी।
ये फ्रेंड्स एक टिप है, जैसे यहाँ पर ये धब्बा पड़ गया था, मेरे हाथ से ही कलर लग गया, तो मैंने उसे क्या करा, साफ कॉटन से उसे पोंछ दिया और उसके बाद वाइट कलर से इसको ठीक कर दिया। तो क्योंकि हम लोग आर्ट करते हैं ना, तो आर्ट में यही होता है, ये ऐसे वाइट कलर एक बार और कर देंगे जब सूख जाएगा तो, तो ये जो मेरा जो ख़राब हो गया था ये ऐसे ठीक हो जाएगा। तो ये है ठीक करने का तरीका अगर कलर फैल जाए तो।
इसके बाद मैंने ग्रीन कलर यूज़ किया है। आप चाहें तो अपने मनपसंद के कलर यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड। तो इस तरह अब मैं दीपक में और इसी के साथ साथ, क्योंकि ब्रश बार बार धोना ना पड़े, तो मैं साथ साथ matki को भी पेंट करती चलूँगी और थोड़ी सी मैचिंग बनी रहे इसके लिए दोनों को मैच करते हुए पेंट करूँगी। ये देखिए दीपक का अब निचला हिस्सा तैयार है। देखिए कितने चौड़े वाले ब्रश से मैंने फटाफट फटाफट इस पर पट्टियां बना ली। रेड ब्रश से, ये सबसे पतले ब्रश से मैंने ये चारों तरफ इसके लाइन खींची है। ये मैंने बहुत स्लोली खींची थी, आपको वीडियो में स्पीड बढ़ाकर दिखाई जा रही है, क्योंकि यहाँ पे हमें सावधानी की ज़रूरत होती है कि हाथ थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा ना हो जाए। इसी रेड कलर से हम इस पट्टी पे कितने आराम से देखिए बनाते चले जाते हैं। जब एक बार जब पेंट का मूड हो जाता है तो फिर वो ब्रश चलता ही रहता है।
अब फ्रेंड्स, मैंने matki के ऊपर येलो कलर से त्रिभुज जैसे बनाने शुरू कर दिए और ये त्रिभुज बड़ा अच्छे से आराम से बन जाते हैं। एक बार ब्रश से वी बनाई, उसके बाद उसके भीतर फिल कर दिया। अब फ्रेंड्स, मैं नीचे वाले हिस्से पर वी शेप बना बनाकर अंदर फिल कर दूंगी उसका रेड कलर, और निचला पोर्शन भी पेंट होकर तैयार है। जो जो पेंट का यूज़ होता जाएगा matki का निखार बढ़ता चला जाएगा। है ना इजी? बस हाथ को टिका के रखना है। अब मैं ईयरबड से ग्रीन कलर से इस matki पर डॉट्स के द्वारा डिज़ाइन बनाऊंगी। डॉट्स लगा लिए, इनको हम जो चाहें वो शेप दे सकते हैं डॉट्स से। आप चाहें तो इसके चारों तरफ बिंदियाँ लगाएं तो फ्लावर शेप बन जाएगा, या डॉट्स के ऊपर डॉट्स लगा सकते हैं हम, इनसे लाइनिंग बना सकते हैं। डॉट्स का काम वैसे भी अच्छा लगता है, सुंदर लगता है। येलो पर ग्रीन कलर बहुत सुंदर लगता है। तो ये हमारी matki के ऊपरी हिस्से का बॉर्डर तैयार हो रहा है। डॉट लगाने में अच्छा भी बहुत लगता है फ्रेंड्स, बड़ा इजी लगता है। ब्रश में तो सावधानी होती है, डॉट तो अपने आप बस डिप करा और लगा दिया। दोनों अब तैयार हो गए हैं।
आप जितना चाहें उसमें डिटेलिंग कर सकते हैं, जिसकी जैसी कल्पना हो अपने आधार पर। मैंने इसमें तीन ही चार रंग यूज़ करे हैं और matki को गिलास से मैचिंग बनाया है। मेरा ये organizer, फ़िलहाल तो मैं इसमें पेन वगैरह रखूँगी। ये तीसरा वाला है जो मैंने वाइट कलर से पेंट करके रखा हुआ है। इसमें मैं ज़्यादा कलर यूज़ करना नहीं चाह रही हूँ, इसलिए मैंने ब्लू कलर का ही यूज़ किया है। ब्लू कलर से मीडियम ब्रश से मैंने इसमें बॉर्डर बनाकर डॉट्स लगा लिए हैं। इसी तरह matki में भी डॉट्स लगा के तैयार कर रखे हैं। दोनों के लिए दीपक भी तैयार हैं। और वही पुरानी matki की तरह ब्लू लाइन इस पे खींची मैंने और ब्लू ही कलर से ब्रश चलाते हुए ये डिज़ाइन बना ली। वाइट पर मेरे हाथ से ही थोड़ा सा ब्लू कलर लग गया था। थोड़ी सी चूक हो ही जाती जब हम कोई काम करते हैं तो। तो मैंने इसे लाइट ब्लू से शेड करना उचित समझा। वैसे भी वाइट कलर केवल रहेगा तो वो गंदा बहुत जल्दी हो जाएगा। देखिए इस तरह से मेरे टेराकोटा के तीनों DIYs तैयार हो रहे हैं। मैं इस पे मिरर लगा ले रही हूँ। मिरर चिपकने के बाद ये बहुत ही सुंदर लुक इसका तैयार है।
ये फ्रेंड्स मेरे तीनों DIYs तैयार हैं। आप इनका यूज़ फ्लावर पॉट की तरह या organizer की तरह या लैंप रखने के लिए या दीपक रखने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे मैं ये कर रही हूँ यूज़। आपने मेरी वीडियो यहाँ तक वॉच की, आपको पसंद आई हो तो आप सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स, लाइक करें, शेयर करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.